Hello guys, welcome back again my channel. आज हम लोग पढ़ेंगे पाउडर्स के बारे में, ठीक है। तो वीडियो को स्टार्ट करते हैं बिना देर के हुए। Powders are the simplest dosage form होती है। पाउडर जो होती है वो सॉलिड डोजेस फॉर्म होती है। Powder were original design is convenient mode of administration, मतलब ये ऐसा डोजेस फॉर्म होता है जिसको ईजिली कन्वेंट करके ले सकते हैं, मतलब आ, खुद ही पेशेंट को कोई दिक्कत नहीं है, मतलब किसी स्पेसिफिक पर्सन की ज़रूरत नहीं है ना, ईजिली स्वेल अप कर सकता है, ईजिली उसको स्वैलो कर सकता है, कोई दिक्कत नहीं। And hard vegetable drugs such as a root, bark, woods, मतलब ये क्या होता है, एक हार्ड बार्क भी होती है, कई मरतबा छाल होते हैं, कई मरतबा मतलब अलग अलग चीज़ों से ये ऑब्टेन करी जा सकती है। फार्मास्यूटिकल powder की बात करते हैं, ये एक सॉलिड डोजेस फॉर्म होता है in which are more drugs are dispense in finely divided state of with or without excipient. क्या मतलब हुआ कि फार्मास्यूटिकल जो powder होते हैं ये टैबलेट के फॉर्म में जितनी भी चीज़ें आती हैं, साथ में बहुत सारे पाउडर्स के फॉर्म में जो भी चीज़ें आती हैं, तो ये सारे के सारे जितने भी फार्मास्यूटिकल प्रोडक्ट्स होते हैं जो एज ए टैबलेट के फॉर्म में, एस्पिरिन के रूप में, और कुछ ऐसे डिस-, डिस्पर्सिबल टैबलेट आती है कि उनको शेक करो, पानी में डालो, पी जाओ, डाइजीन आती है, बहुत सारी चीज़ें आती हैं इसमें टैबलेट्स के फॉर्म में। तो वो सारे के सारे क्या है, सॉलिड हैं, सारे के सारे क्या है, पाउडर्स नेचर के हैं, ठीक है ना। तो अब इसमें पाउडर्स के बारे में हमने लास्ट टाइम पे एक वीडियो में पढ़ा था कि पाउडर्स आर जनरली क्लासीफाइड दो टाइप्स के होते हैं। पाउडर्स के डोजेस फॉर्म, powder की स्टेट जो होती है दो टाइप की होती है, अमॉर्फस और क्रिस्टलाइन। अमॉर्फस और क्रिस्टलाइन, तो वो हमने दो टाइप के नेचर उसके पढ़े थे, तो वो चीज़ उसमें समझ लेना। बाकी यहाँ पर अगर बात करते हैं कि पाउडर्स के एडवांटेज क्या होते हैं, तो हमने एक चीज़ अभी बताई कि powder से बनी हुई चीज़ें जैसे कि टैबलेट है, पाउडर्स हैं, तो और बहुत सारी दूसरी चीज़ें हैं, तो ईजिली क्या आदमी ले सकता है, एक्सटर्नली और इंटरनली अप्लाई किया जाता है, अंदर भी लगा खा सकते हो उसको और बाहर भी अप्लाई कर सकते हो। अच्छा, इनका केमिकल स्टेबिलिटी अच्छी रहती है कंपैरिजन टू लिक्विड। लिक्विड जल्दी ख़राब हो क्योंकि उसमें मॉइस्चर से powder क्या होता है, मॉइस्चर फ्री रहता है, इसलिए देर तक टिकता है थोड़ा। रैपिड ऑनसेट एक्शन होता है, जल्दी एक्शन करता है। चौथी चीज़ है इसमें easy to swallow even large bulk specially mix with a drink of food. अगर हम किसी भी खाने के साथ या पानी के साथ मिला देते हो तो ईजिली स्वेल अप हो जाता है और ईजिली एक्शन प्रोड्यूस करता है। ईजी टू कैरी, अगर हमें बॉटल ले जाना हो, शीशी ले जाना है, लिक्विड ले जाना हो तो हमें पन्नी ढूंढना पड़ेगा, उसके लिए बॉटल ढूंढनी पड़ेगी, तो टेंशन की बात है। जबकि अगर सॉलिड ले जाना हो या पाउडर्स ले जाना हो तो कैरी करना लिक्विड के कंपैरिजन में ईजी होता है, ठीक है। It is suitable for small children and elder patient. ये क्या होता है, सुटेबल होता है छोटे बच्चों के लिए और बूढ़े पेशेंट्स के लिए जिनकी उम्र ज़्यादा है, ठीक है ना। तो इनके लिए बेनिफिशियल होती है, ये एडवांटेज है किसके, पाउडर्स के। disadvantage की बात करा जाए, इसका टेस्ट तीखा होता है, नोजिया अनप्लेजेंट आ सकती है, टेस्ट तीखे होने की वजह नोजिया आ सकती है, ठीक है। Unpleasant taste can not administrate powder form. ऐसा टेस्ट कुछ कि बहुत ज़्यादा बिटर है, बहुत ज़्यादा ऐसा तीखा टेस्ट है जिनको हम फील नहीं कर सकते या बहुत ज़्यादा कुछ रैसेस कर सकते हैं, गले में कुछ भी कर सकते हैं, तो उन उनको हम powder के फॉर्म में खा नहीं सकते, पाउडर्स के फॉर्म में ले नहीं सकते एज ए मेडिसिन के तौर पे।
ठीक है, उसके साथ साथ हाइग्रोस्कोपिक जो ड्रग्स होती हैं उनको भी हम powder फॉर्म में आ, नहीं कर सकते ईजिली, तो उनके लिए डबल पैकिंग चाहिए, बहुत सारी चीज़ें की टेंशन हो जाएगी। ठीक है, drug which are affected the atmospheric condition are suitable not for dispense. ऐसी ड्रग्स जो कि लिक्विड फॉर्म में होती हैं, मॉइस्चर्स होता है एटमॉस्फेरिक वाले, तो उनको हम अगर powder फॉर्म में करेंगे कई मरतबा क्या होता है तो उनकी कंडीशन भी सुटेबल नहीं होती उस टाइम पर जब पेशेंट को चाहिए हो। ठीक है ना, तो वो हो सकता है नेचर चेंज कर दे हो। और साथ में लास्ट इसका disadvantage क्या है कि अगर powder को जो टैबलेट की क्वांटिटी है अगर हंड्रेड एम जी से कम आ जाए, हंड्रेड मिलीग्राम से कम हो गई, तो फिर पंचिंग करने में दिक्कत होती है। दस एम जी, पाँच एम जी की टैबलेट देखते हो कितना सा टेंशन होता है उसको कैरी करने में, वेट करने में और संभालने में चीज़ों में, तो वो भी दिक्कत हो जाता है। तो इस चीज़ को लिए थोड़ा सा ध्यान रखना होता है कि ये सारे के सारे जो चीज़ें हमने बताई, टेस्ट है, हाइग्रोस्कोपिक नेचर है, एटमॉस्फेरिक कंडीशंस है, क्वांटिटी है, तो ये सारे के सारे क्या होते हैं, disadvantage होते हैं किसके, पाउडर्स के। पाउडर्स का अगर क्लासिफिकेशन की बात करा जाए, कितने टाइप से क्लासीफाई किया गया है पाउडर्स को, तो पाउडर्स को जनरली पांच टाइप में बांटा गया। पहला bulk powder for internal use, ऐसे पाउडर्स जिनको हम इंटरनल यूज़ करते हैं टैबलेट के रूप में किसी भी फॉर्म पे, दूसरे फॉर्म में, उनको हम क्या करते हैं, bulk powder for internal use. दूसरा इसका क्लासिफिकेशन किया गया bulk powder for external use, जो हम स्किन की एक्सटर्नल सरफेस पे या अपर सरफेस पे जो यूज़ करते हैं उसका दूसरा टाइप से क्लासिफिकेशन किया है इसका बल्क powder फॉर, बल्क मतलब बहुत सारी क्वांटिटी बल्क में, ठीक है, एक्सटर्नल एप्लीकेशन के लिए। तीसरा इसका क्लासिफिकेशन है simple and compound powder for internal use, जो सिंपल है या कंपाउंड powder है। अब सिंपल के मायने क्या होता है, एक पार्टिकुलर चीज़ उसमें डली है, कंपाउंड के मतलब दो या दो से ज़्यादा चीज़ के साथ मिक्स करके जो powder बनाया गया, किसके लिए, इंटरनल यूज़ के लिए, ठीक है ना। चौथा इसका है powder enclose in sachet and capsule, ऐसा powder जो कि सैचेट आते हैं, कैल्शियम के सैचेट आते हैं, बहुत सारे दूसरे सैचेट्स आते हैं कैल्शियम के अलावा भी, जिनको पानी के साथ घोलो और उनको पी लो, ठीक है ना। बहुत सारे कैप्सूल्स आते हैं, कैप्सूल के अंदर पाउडर्स के फॉर्म थोड़े थोड़े ग्रेन्यूल्स भरे जाते हैं, powder भरा जाता है, चीज़ें भरी जाती हैं, तो वो भी इसका एक क्लासीफाई है, ठीक है। लास्ट इसका है कंप्रेस्ड powder. कंप्रेस्ड powder मतलब पाउडर्स लिया और उसको पंच करके टैबलेट के फॉर्म में बना दिया गया, इसको हम क्या कहते हैं, कंप्रेस्ड powder, चाहे वो अलग-अलग मेथड से बनाया गया है, ठीक है। अब पहला देखते हैं बल्क powder में जो भी बताया गया इसमें। बल्क powder का मतलब क्या होता है कि powder are disperse in bulk when accuracy dosage is not important, मतलब जहाँ पर डोज की एक्यूरेसी इंपॉर्टेंट नहीं होती, ठीक है, वहाँ पर हम क्या करते हैं, बल्क powder यूज़ करते हैं। They are supplied in wide mouth thin, ठीक है, कंटेनर विद अ स्पून, जिसमें क्या करते हैं, कंटेनर स्पून के साथ सप्लाई किए जाते हैं। कंपाउंड रब powder, बहुत सारे ऐसे powder हैं जिसको रबिंग के लिए यूज़ में लाते हैं, उसमें इसमें ऐसा नहीं ना कि यहाँ पर फ्रिक्वेंसी की ज़रूरत है या कंसिस्टेंसी की ज़रूरत है या एक्यूरेसी मेंटेन करना है, इनको कोई दिक्कत नहीं ना, जितना भी ले लो थोड़ा बहुत ऊपर नीचे होगा चल जाएगा।
ठीक है। दूसरा इसका क्लासिफिकेशन है bulk powder for external use. तो क्या होता है इसमें, डस्टिंग powder आ जाता है, स्नफ्स आते हैं, डेंटल पाउडर्स आते हैं, इंसफ्लेंट्स आते आते हैं। तो ये जनरली चार टाइप से डिवाइड किया गया। डस्टिंग powder मतलब, डस्टिंग powder मतलब ऐसा powder जो स्किन के एक्सटर्नल सरफेस में हम लोग लगाते हैं ना, बहुत सारे ये पॉन्ड्स आ रहे हैं, बेबी जॉनसन के आ रहे हैं, तमाम सारे हिमालय के आ रहे हैं, तो ये जितने भी होते हैं डस्टिंग powder ही होते हैं मोस्टली। इनको सीव नंबर 85 से छाना जाता है, इसको पास कराया जाता है, इसको डस्टिंग powder कहते हैं, ठीक। स्नफ्स आते हैं बहुत सारे, solid doses form medicament inhale करे जाते हैं बहुत सारे, बहुत सारे नॉस्ट्रल्स आते हैं। डेंटल में टूथपेस्ट, डेंटल पाउडर कौन से होते हैं जो टूथपेस्ट में लगा के ब्रशन करते हैं। कोलगेट का powder आता है, किसी आ, क्या नाम है उसके पाउडर्स आते हैं, डाबर के आते हैं, ठीक है, दंतकांति के आते हैं, सूखे पाउडर्स आते हैं, हम लोग पेस्ट में ब्रश में लगा के करते हैं, ठीक, उनको कहते हैं डेंटल पाउडर्स। इन सप्लीमेंट्स में क्या आता है, इस medicament dusting powder introduce body cavity such as ear, nose, throat, vagina and cardiac device and insufflant. मतलब ऐसे powder जो कान में कुछ डाले जाएं, गले में डाले जाएं, ठीक है, बॉडी की कैविटी में जो यूज़ में आने वाले, उनको इंसफ्लेशंस कहते हैं। दो टाइप इसके हो गए। तीसरा टाइप होता है सिंपल एंड कंपाउंड के, मतलब सिंपल एंड कंपाउंड। अभी हमने बात बताई थी कि सिंपल एंड कंपाउंड क्या होता है, इंडिविजुअल या इनक्लोज हो सकता है, सिंगल भी हो सकता है या अलग भी हो सकता है, एक सिंगल इंग्रेडिएंट भी हो सकता है और दो से ज़्यादा भी हो सकते हैं। अब इनको दोनों को अलग अलग कर दिया जाए, सिंपल अलग कर दिया जाए, कंपाउंड अलग कर दिया जाए, तो सिंपल के मतलब सिंपल वाला जिसमें एक प्रोडक्ट ही खाली मिलके बना हो powder में, ठीक है। ये क्रिस्टलाइन या एमॉर्फस फॉर्म में किसी में वो फॉर्म है, क्रिस्टलाइन या एमॉर्फस क्या है, ये एक फॉर्म है, ठीक है। अब इसमें एक कंपाउंड डला हो या एक, ठीक है, अगर एक कंपाउंड पड़ा हुआ है तो ये सिंपल powder कहलाएगा। अगर इसमें दो कंपाउंड डाल दिए जाएंगे तो ये क्या कहलाएगा, कंपाउंड powder कहलाएगा। दो सब्सटेंस डाल के अगर powder बना दिया जाएगा, दो या दो से ज़्यादा कंपाउंड कहलाएंगे। तो सिंपल powder का जो एग्जांपल है वो तुम्हारा एस्पिरिन होता है, जबकि कंपाउंड powder का जो एग्जांपल है तुम्हारा, जैसे कि एक ऐसी टैबलेट बनाई जाए जिसमें एस्पिरिन भी तीन सौ एम जी हो, पैरासीटामॉल भी हो और कैफीन भी हो पचास एम जी, मतलब सबके अपना अपना रेशियो करके एक टैबलेट पंच कर दी गई, ये तो क्या है, ये कंपाउंड powder कहलाएगा, ठीक। इसका जो चौथा टाइप होता है powder include in sachet, water capsules. Sachet का मतलब छोटे छोटे दाने हैं, ग्रेन्यूल्स के फॉर्म में आते हैं, पाउडर्स के फॉर्म में आते हैं, उसको कहते हैं नहीं ना, हफ्ते में एक दिन में लेना, पाँच दिन में एक बार इसको पानी के साथ डिसॉल्व करके पी लीजिए आप। तो ये powder जो होते हैं ये सैचेट्स होते हैं या मोल्डेड राइस पेपर से के साथ मोल्ड कर दिए जाते हैं, या इसकी तो अब स्पेशली इसको पैकिंग करके बेचा जाता है, कई सारी चीज़ों के लिए आते हैं, पॉलिशिंग कर दी जाती है इनके पाउडर्स के इसमें पार्टिकल्स में, ठीक। लास्ट इसमें है क्या नाम है, डच पाउडर्स कह सकते हो, ठीक है, डाउच powder.
तो ये भी एक इसमें आ सकता है, एक ऑप्शन है। बाकी इसमें डाउच powder के हिसाब से अगर देखा जाए, इसमें बॉडी कैविटी में यूज़ करी जाती है, क्लीनिंग के लिए, एंटीसेप्टिंग के लिए, ये सारी की सारी नाक में, कान में, आइज़ के लिए, बहुत सारी चीज़ों के लिए आते हैं। इसको डाउच पाउडर्स कहते हैं। डाउच powder के अलावा हाइग्रोस्कोपिक या डाइल्यूकेंट पाउडर्स भी होते हैं इसमें, जो मॉइस्चर से बचाने के लिए हाइग्रोस्कोपिक पाउडर्स होते हैं, ठीक है। ये एब्जॉर्ब करते हैं मॉइस्चर्स को, ठीक। Get in solution in called diluent powders. मतलब क्या हुआ कि तुमने पानी में उसको डिज़ोल्व किया और डिज़ोल्व करने के बाद उसको उस सॉल्यूशन बना लिया या गैस के फॉर्म में बन गई। इनो डालते हो, डालते हो, झाग निकलती बिल्कुल, कट से पिया, ठीक है। एस्प्रिन, वो डिस्प्रिन डालते हो या क्या करते हो, वो डाइजीन आती है उसको घोलो फिर पी लो। तो ये सारे जो कहलाते हैं ये हाइग्रोस्कोपिक नेचर के होते हैं या डेलिक्वेंट्स नेचर के होते हैं इसमें, ठीक है। इसके एग्जाम्पल के तौर पर अमोनियम क्लोराइड या अमोनियम साइट्रेट वगैरह ये इसमें नेचर्स होते हैं। इफरवेसेंट वाला, इफ्लेवेसेंट के पाउडर्स जो होते हैं, some crystalline substance like a caffeine है, साइट्रिक एसिड है, ये सारे के सारे क्या होते हैं, इफरवेसेंट होते हैं। यूटेक्टिक नेचर वाले में भी मेथनॉल है, कैम्फोर है, कपूर है, फिनॉल है, इनके जो भी पाउडर्स आते हैं वो सारे के सारे यूटेक्टिक नेचर के होते हैं, ठीक है। तो फिर आज हम लोगों ने पढ़ा पाउडर्स का क्लासिफिकेशन के बारे में और powder क्या होता है, इसके एडवांटेज के बारे में, disadvantage के बारे में। तो आज के लिए इतना ही रखते हैं फिर। Thank you so much.